Welcome diploma online classes. आज हम इस वीडियो में देखेंगे Simple scale का क्वेश्चन नंबर 4। इससे पहले हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1, 2 एंड 3 को कंप्लीट कर लिया है और उसका सोल्यूशन वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या तो फिर प्लेलिस्ट में जा करके उसे देख सकते हैं। और इसका जो हमने पीडीएफ जो क्वेश्चन सॉल्व किया है उसका पीडीएफ भी आपको वहाँ से मिल जाएगा। आप टेलीग्राम चैनल के लिए ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। पर इसको समझते हैं, उसके बाद से कैलकुलेट करेंगे, फिर उसे ड्रा करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है मीटर तथा डेसीमीटर पढ़ने के लिए एक मापने की रचना करो। ठीक है, क्वेश्चन में ये कहा गया है कि मीटर और डेसीमीटर पढ़ने के लिए एक मापने की, यहाँ समझना ये है कि यहाँ लिखा गया एक मापने की, यहाँ पे बताया नहीं गया है कि किस मापने की रचना करनी है, साधारण मापने की या विकर्ण मापने की, ये नहीं बताया गया है। यहाँ पे केवल एक कहा गया है एक मापने की रचना करो। तो यहाँ पे आपको डिसाइड करना होगा कि कौन सी मापनी यहाँ पे बनानी है, क्योंकि हम लोग Simple scale पढ़ रहे हैं, इस नाते माइंड में हम लोग को ये है कि हमको Simple scale बनाना है, लेकिन जब एग्जाम में आएगा तो वहाँ पे हमको सोच समझ के करना पड़ेगा कि ये कौन सा मापनी है। तो हमने आपको बता रखा है कि जब 2 यूनिट दिया होगा तो वो क्या होगा, तो वो साधारण मापनी होगा, और जब वो 3 यूनिट की बात करेगा तो वो विकर्ण मापनी होगा। तो यहाँ पे कौन कितना यूनिट रखा है, 2 यूनिट, मीटर और डेसीमीटर, जिससे हम ये समझ जाएंगे कि ये Simple scale का क्वेश्चन है, साधारण मापनी का क्वेश्चन है। यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे देखते हैं, जबकि 1 मीटर 2.5 सेंटीमीटर द्वारा प्रदर्शित हो। 1 मीटर, देखिए 1 मीटर एक जो है यहाँ पर वर्ड में लिखा हुआ है, इसे कंफ्यूज नहीं होना, इसको 1 मीटर इस तरीके से समझना है। क्या कर रहा है, 1 मीटर 2.5 सेंटीमीटर द्वारा प्रदर्शित होता है, मतलब कि 1 मीटर बराबर 2.5 सेंटीमीटर, ये चीज़ दिया हुआ है। आगे पढ़ लेते हैं, तथा 6 मीटर तक मापने के लिए पर्याप्त हो, मापनी पर 5.6 मीटर की दूरी अंकित करो। तो क्या क्या हम लोग को समझ में आ गया कि 1 मीटर बराबर 2.5 सेंटीमीटर है। इसको उल्टे में समझ सकते हैं कि 2.5 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर है। ठीक है, और क्या कह रहा है, 6 मीटर तक मापने के लिए पर्याप्त हो, मतलब कि मैक्सिमम लेंथ जो हमारे पास है वो कितनी आ गई है, वो है 6 मीटर। ठीक है, अब कितना प्रदर्शित करना है, सिक्स फाइव पॉइंट सिक्स मीटर। ठीक है, तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में सबसे पहले हमको क्या निकालने की आवश्यकता है, क्वेश्चन में सबसे पहले हमें आर एफ निकालने की आवश्यकता है। तो R F is equal to, ठीक है, length on drawing, length on drawing by actual length, ठीक है, तो लेंथ और ड्राइंग, ड्राइंग पर लेंथ कितना होगा, ढाई सेंटीमीटर, तो 2.5 सेंटीमीटर, और एक्चुअल लेंथ कितना है, एक मीटर है। तो यहाँ पर सेंटीमीटर है, यहाँ पे मीटर है, तो इसको कन्वर्ट कर लेंगे सेंटीमीटर में, तो क्या हो जाएगा 2.5 centimetre by one into hundred centimetre. Centimetre से सेंटीमीटर कट जाएगा, ठीक है, और क्या हो जाएगा 25 बाई हंड्रेड इंटू टेन, पॉइंट को हटाएंगे नीचे टेन आ जाएगा, ऐसे काटेंगे तो फोर टाइम कट जाएगा, तो क्या आ जाएगा one by forty. R F की वैल्यू कितना आ जाएगा, एक बट्टा चालीस, तो ये आर एफ बराबर एक बट्टा चालीस, ये हमारा आर एफ निकल करके आ गया। अब क्या निकालना है, अब हमें निकालना है लेंथ ऑफ स्केल। ठीक है, तो ये कैसे निकलेगा, तो फॉर्मूला हम जानते हैं length of scale equal to क्या होता है, R F into maximum length. ठीक है ना, तो मैक्सिमम लेंथ कितना है, तो हाँ ये हो गया फार्मूला, आर एफ है वन बाई फोर्टी और मैक्सिमम लेंथ यहाँ पर दिया हुआ है सिक्स मीटर, छः मीटर, तो छः मीटर ले लेंगे, मीटर को फिर सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि सिक्स इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर, तो जीरो से जीरो कट जाएगा। ठीक है, हो जाएगा कितना सिक्सटी बाई फोर, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो थर्टी बाई टू, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर, यानी लेंथ ऑफ स्केल जो आएगा वो आएगा पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर आ गया लेंथ ऑफ स्केल। क्वेश्चन हो गया यहीं पे सॉल्व। ठीक है, अब हम लोग को क्या समझना है कि जो एक्चुअल लेंथ है वो कितनी है, एक्चुअल लेंथ हमारी है छः मीटर, तो छः मीटर को कितने भागों में डिवाइड करना है, तो छः मीटर को छः भाग में डिवाइड करेंगे अगर हम, तो एक खाने की वैल्यू आएगी एक मीटर, और एक मीटर बराबर होता है दस डेसीमीटर। दस डेसीमीटर को हम डिवाइड करेंगे दस भागों में, तो एक भाग का मान आएगा एक डेसीमीटर। तो हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं five point six metre. Five point six metre का क्या मतलब होता है, 5.6 मीटर का मतलब होता है कि पाँच मीटर प्लस सिक्स डेसीमीटर। ठीक है ना, कैसे, जिस प्रकार से 4.6 अगर सेंटीमीटर होता इसे हम लोग क्या पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं 4 सेंटीमीटर प्लस सिक्स मिलीमीटर। उसी प्रकार से ये 5.6 मीटर पढ़ा जाएगा 5 मीटर प्लस सिक्स डेसीमीटर। तो हम लोग क्या करेंगे, बड़े वाले खाने को 5 ले लेंगे और जो छोटा वाला खाना आएगा उसको हम इससे 6 ले लेंगे, तो ये हम आराम से पढ़ लेंगे। अब हम लोग क्या करते हैं, इसे ड्रा करते हैं। तो लेते हैं एक ड्राइंग शीट। आइए अब हम लोग इसे ड्रा करते हैं। लेंथ ऑफ स्केल हमारा आ चुका है 15 सेंटीमीटर, तो हम लोग 15 सेंटीमीटर का एक लाइन खींचेंगे। ठीक है, 15 सेंटीमीटर का लाइन खींचेंगे इस तरीके से, और उसे छः भागों में डिवाइड करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे डेढ़ सेंटीमीटर हम लोग वर्टिकल ले लेंगे इसको इस तरीके से, जैसे हमेशा से ही करते आ रहे हैं। ठीक है, यहाँ से हमने डेढ़ सेंटीमीटर वर्टिकल लाइन ले लिया। अब क्या करना है, इसको आपस में इस तरीके से मिला देना है।
ठीक है, अब इस किनारे से किसी भी एंगल पे किसी भी लेंथ लेकर के इस तरीके से काट लेना है। अब इसे छः भागों में डिवाइड करना है, जैसे कि हम लोग इसे पहले ही देख चुके हैं कि सिक्स इक्वल पार्ट में से डिवाइड करना है। तो कंपास लेते हैं हम लोग। कंपास में क्या करेंगे कि कोई भी दूरी लेकर के सिक्स टाइम से कट करेंगे। ठीक है, ये हो गया one two three four five and six. Last वाले को क्या करेंगे हम लोग, लास्ट वाले को हम लोग यहाँ से यहाँ तक मिलाएंगे। हम्म, इसी के समांतर सारी रेखाओं को हम लोग बढ़ाते हुए चले जाएंगे। ठीक है, ये चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होंगी कि इससे पहले हमने चार वीडियो पहले ही कर लिया है। तो आइए अब इसको इस तरीके से रखेंगे और इसी के समांतर हम लोग इसको खींचते चले जाएंगे। ठीक है, और फिर यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, ये हो गया। अब जहाँ तक ये आया है, ठीक है, उसको वर्टिकली हम लोग ऊपर तक उठा देंगे। इसके लिए आप स्केल का यूज भी कर सकते हैं और सेट स्क्वायर अगर आप एमडी का यूज करते हैं तो और अच्छी बात है। ठीक है, इन सबको वर्टिकली ऊपर की तरफ बढ़ा देंगे। ठीक है, ये हो गया। अब फिर से, क्योंकि मैक्सिमम लेंथ कितना था इसका, इसका था छः मीटर। ठीक है, तो जीरो एक दो तीन चार पाँच, ये हो गया पाँच मीटर। एक खाना एक मीटर का। अब एक खाने को हम लोग क्या करेंगे, फिर से दस भागों में डिवाइड करेंगे। दस भागों में डिवाइड करने के लिए फिर से यहाँ से एक लाइन खींचेंगे और उसे कंपास में छोटी दूरी लेकर के इसे कट करेंगे। बहुत ही छोटी दूरी ले लेंगे इस तरीके से, तो जाएगा one two three four five six seven eight nine and ten. ठीक है, फिर क्या करेंगे, लास्ट वाले को जीरो से मिलाएंगे। लास्ट वाले पॉइंट को हम जीरो से मिलाएंगे इस तरीके से, और ठीक है, अब इसी को हम लोग क्या करेंगे, फिर से समांतर रेखाएं खींचते हुए ऊपर की तरफ बढ़ा देंगे।
ठीक है, लेते हैं हम लोग फिर से सेट स्क्वायर। ठीक है, अब इसको हम लोग इस तरीके से सेट करेंगे। यहाँ पे इस तरीके से सेट हो गया। अब इसको स्लाइड कराते हुए खींचते हुए चले जाएंगे, इस तरीके से खींचते हुए चले जाएंगे। एकदम एक दूसरे के समांतर होना चाहिए और दूरी सारे में बराबर होना चाहिए। हम्म, ठीक है, अब इसी को फिर इसके समांतर बढ़ा दिया जाएगा। तो आप बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको दिखाई दे अच्छे से। इसको आगे की तरफ बढ़ाएंगे और इसको यहाँ पे इस तरीके से ऊपर की तरफ खींचते हुए चले जाएंगे। ये हमारा एकदम वर्टिकल होना चाहिए और एक दूसरे से बराबर दूरी पे होना चाहिए। ये हमारा हो गया। ठीक है, अब देखिए ये हमारा जीरो एक दो तीन चार पाँच, पाँच वाले पाँच लेते हैं, बाहर दस, और ये क्या है, डेसीमीटर है। क्यों, एक खाने की वैल्यू कितनी है, एक खाने की वैल्यू हमारी है एक मीटर, और एक मीटर में क्या होता है, दस डेसीमीटर होता है। और दस को दस भाग में डिवाइड किया गया है तो हो गया एक डेसीमीटर। एक खाना एक डेसीमीटर दिखाता है और बड़ा वाला एक खाना एक मीटर को दिखाता है। और हमको पढ़ के कितना बताना है, यहाँ पे पढ़ के बताना fifty four metre, sorry five point six metre. तो हमने आपको बताया कि फाइव पॉइंट सिक्स मीटर का क्या मतलब है, five metre plus six decimetre. ठीक है, तो हम लोग यहाँ देखेंगे फाइव मीटर कितना है, zero one two three four five, यहाँ से यहाँ तक दूरी जो है वो कितना है, फाइव मीटर। और सिक्स डेसीमीटर के लिए zero one two three four five six. ठीक है, यहाँ तक का दूरी जो है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमारी पाँच दशमलव छः मीटर हो जाएगी। तो इसी को हम लोग यहाँ पे दिखा लेंगे। ठीक है, इसी को क्या करेंगे, एक्सटेंशन लाइन के थ्रू ऊपर उठा देंगे, यहाँ भी एक्सटेंशन लाइन खींच लेंगे। ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी को मिला देंगे। ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक एरो बना लेंगे। और ये हो जाएगा हमारा फाइव पॉइंट सिक्स मीटर। और यहाँ आर एफ हम दिखा देंगे। आर एफ हमारा कितना आया था, वन बाई फोर्टी। ठीक है, तो वन बाई फोर्टी यहाँ लिख देंगे। इसके अलावा क्या करना होता है हमें, हमें लेंथ ऑफ स्केल दिखाना होता है। तो यहाँ भी हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से रख के हम लोग यहाँ पे एक एक्सटेंशन लाइन खींचेंगे, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक हम लोग इसको खींचेंगे। लेंथ ऑफ स्केल दिखाते समय ध्यान ये रखना है कि हमेशा ही जो दूरी लिखी जाएगी वो लाइन के ऊपर लिखी जाएगी। Length of scale is equal to 15 centimetre. अब ये क्वेश्चन पूर्ण रूप से तैयार है, ठीक है। इसे एक से दो बार जरूर से ड्रा करें ताकि आपको ड्रा करने की आदत हो जाए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे next question. Okay, thank you.